नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, nagpur के बेलतरोड़ी थाना अंतर्गत एक ऐसी घटना सामने आई है जिससे देश के हर एक लड़की को इससे कुछ सीख लेनी चाहिए। हम अक्सर यह खबर सुनते हैं कि कहीं लड़कियां मिसिंग हो जाती हैं, कहीं अपने आप किसी, अ, को बहला फुसला कर कोई उसे लेकर चले जाता है, कई बार उसे बेचा जाता है और कई बार प्रेम संबंध में बहला फुसला कर भी उसे लेकर जाया जाता है। तो आज की यह खबर सिर्फ एक news नहीं बल्कि एक सीख लेने वाली नज़र से भी आप इसे देख सकते हैं। दोस्तों, राजस्थान का एक युवक और महाराष्ट्र की एक युवती, दोनों की एक दूसरे से शादी होती है। शादी होने के बाद युवती अपने ससुराल यानी कि राजस्थान चली जाती है। कुछ समय बीतने के बाद उनका गुजारा ठीक से हो नहीं पाता है, नौकरी की व्यवस्था ठीक से हो नहीं पाती है, जिसको लेकर के वो युवती अपने मायके के तरफ यानी कि महाराष्ट्र के तरफ किसी को फ़ोन करती है अपने परिचित को और पूछती है कि क्या हम लोगों के लिए वहाँ पे कोई काम है। तो उनके परिचित बताते हैं कि nagpur के, अ, बेलतरोड़ी थाना अंतर्गत न्यू मनीष नगर में एक मेस का काम करना है जिसमें एक दंपत्ति की आवश्यकता है और वो दंपत्ति वहीं रहे और मेस को संभाले, ऐसा एक काम है। राजस्थान से वो दोनों दंपत्ति मेस वाले से संपर्क करते हैं, वापस nagpur के न्यू मनीष नगर में आते हैं और मेस संभालने लगते हैं। 6 अप्रैल 2023 हनुमान जयंती, और हनुमान जयंती की सार्वजनिक महाप्रसाद में इन दोनों दंपत्ति की मुलाकात एक 20 वर्षीय युवती और उसकी मां से होती है। दोनों उस महाप्रसाद में मिलते हैं, बातचीत करते हैं और बातचीत में एक दूसरे के परिचित हो जाते हैं। जो 20 वर्षीय युवती है उसको मोबाइल में देखने का, मोबाइल ज़्यादा यूज़ करने की आदी होती है। मोबाइल की बुरी लत की वजह से उसकी माँ उसे हमेशा डांटती रहती है। एक दिन ऐसा भी होता है कि जब अपनी माँ के डांट से एक दिन इतनी नाराज़ हो जाती है कि वो नाराज़ होकर उस दंपत्ति के घर चली जाती है, 20 वर्षीय युवती, जिन, जिनसे मुलाकात इनकी हनुमान जयंती की महाप्रसाद में हुई थी। जब अपनी माँ अपनी नाराज़गी की वजह उस दंपत्ति को लड़की बताती है तो ये जो दंपत्ति है जो राजस्थान वाले हैं, इन्होंने दिमाग लगाया और इन्होंने कहा कि हम लोग राजस्थान जा रहे हैं, अगर तुम्हारा मूड फ्रेश हो जाएगा, अगर अच्छा नहीं है तो चलो राजस्थान, हम राजस्थान में 2-3 दिन के लिए जा रहे हैं, कुछ दिन में हम लोग फिर यहाँ वापस आ जाएंगे और तुम नई जगह चलोगी, राजस्थान बहुत अच्छी जगह है और जब तुम नई जगह पे जाओगी तो तुम्हारा मूड ठीक हो जाएगा, चलो 2-3 दिन में घूम के आ जाते हैं। लड़की पहले से नाराज़ थी, अपनी माँ के डांट से परेशान थी और इस वजह से उस लड़की, वो लड़की इन दंपत्ति के साथ में राजस्थान चली गई। राजस्थान चली तो गई, लेकिन उस 20 वर्षीय युवती के माँ को यह पता ही नहीं कि उसकी बेटी आखिर कहाँ है और गई तो कहाँ गई, क्योंकि लड़की इतनी नाराज़ थी कि उसने अपनी माँ को कुछ बताना उचित समझा ही नहीं। 20 वर्षीय युवती राजस्थान चली गई, कुछ दिन बीत गए, लेकिन कुछ दिन बीतने के बाद भी युवती की माँ जो एक मजदूर वर्ग के लोग हैं, उन्होंने ज़्यादा इस चीज़ को फिक्र नहीं किया, क्योंकि उन्हें लगा कि लड़की नाराज़ होकर कहीं गई है, कुछ दिन में वापस आ जाएगी। लेकिन जब कुछ ज़्यादा दिन बीत गई, तब लड़की की माँ पुलिस स्टेशन पहुँचती है। उस युवती की माँ बेलतरोड़ी पुलिस स्टेशन पहुँचती है और अपनी लड़की की मिसिंग की रिपोर्ट बताती है और इस, उस रिपोर्ट में बताती है कि मेरी लड़की 21 अप्रैल को घर से मिस हो गई और ये रिपोर्ट वो 25 अप्रैल को पुलिस स्टेशन में जाके कराने जाती है। जैसी यह खबर पुलिस स्टेशन में वहाँ के वरिष्ठ पीआई वैजयंती मांडवधरे जी को पता चलता है, वैसे ही पुलिस पूरे एक्शन मोड में आ जाती है। इस पर जांच पड़ताल शुरू होता है, छानबीन शुरू होता है। छानबीन में ये पता चलता है कि लड़की के पास में एक सेल फोन था, मोबाइल था। उस मोबाइल की डिटेल, डिटेल निकालने के बाद में, आईएमईआई नंबर निकालने के बाद में जब जांच पड़ताल की गई तब पता चला कि उस लड़की के मोबाइल में उसका सिम निकाल करके किसी और का सिम उसमें इंसर्ट किया गया है और लड़की 21 तारीख को नहीं बल्कि लड़की वास्तव में तो 16 अप्रैल से ही मिसिंग थी। बेलतरोड़ी पुलिस जब आईएमईआई नंबर से उसकी पूरी टेक्निकल जांच पड़ताल करती है तब एक लोकेशन ट्रेस होता है जो राजस्थान के इकलेरा ज़िले के झाड़वाड़ा गांव में लोकेशन प्राप्त होता है। और इस बात की पुष्टि तब होती है कि 16 अप्रैल को ही ये लोग निकले, क्योंकि जो दंपत्ति जो मेस में काम करते थे उनके बारे में जब जानकारी मिली कि लड़की कहाँ जाया करती थी, कहाँ उठा बैठा करती, तो ये पता चला कि वो दंपत्ति भी 16 अप्रैल से छुट्टी पे अपने गांव जा चुके हैं। तब इस बात पे पुलिस को पूरी तरह यकीन हो जाता है कि लड़की अभी राजस्थान के इकलेरा ज़िले में। अब बेलतरोड़ी पुलिस स्टेशन की एक टीम गठन होती है जो राजस्थान के लिए तैयार होती है, यहाँ से रवाना होती है। राजस्थान के उसी लोकेशन पे पहुँचते हैं पुलिस वाले जहाँ पे उन्हें ट्रेस किया था उस मोबाइल को। वहाँ जाने के बाद घटना कुछ और सामने आती है, वो बेहद चौंकाने वाली है। वहाँ जाने के बाद पता चलता है कि जिस लड़की को बहला फुसलाकर 20 वर्षीय युवती को उस दंपत्ति ने राजस्थान लाया था, उसने वहाँ पे ये बताया कि ये महाराष्ट्र से है और ये मेरी साली है, और उसने अपनी साली बता करके उस लड़की का माइंड वॉश किया, उसको कुछ समझाया, बहलाया, फुसलाया, और लड़की कुछ कर भी क्या सकती थी क्योंकि वो महाराष्ट्र की लड़की राजस्थान में किसी अन्य स्टेट में वो क्या कर सकती थी, और जिसको ले करके उसने एक फ़ायदा उठाया कि उसकी शादी करा दी। और शादी या साधारण शादी नहीं कह सकते हैं, क्योंकि इस शादी कराने के एवज़ में उस दंपत्ति ने जिस लड़के से शादी करवाई उससे एक मोटी रकम लेने की जानकारी सामने आई है। यानी कि शादी तो एक बहाना था, एक तरीके से इसे कह सकते हैं कि महाराष्ट्र की लड़की को इस तरीके से राजस्थान में ले जा करके उसका सौदा किया गया। बेलतरोड़ी पुलिस स्टेशन से जब पुलिसकर्मी राजस्थान पहुंचते हैं, वहां पे उस लड़की को, लड़की वो लड़की वहां मिल जाती है जो 20 वर्षीय युवती जिसे बहला फुसला कर लेकर जाया गया, वो लड़की वहां से मिल जाते हैं। लेकिन इस बीच जो दंपत्ति जो यहाँ से लेकर गए थे उन्हें भनक लग जाती है और वो वहाँ से फरार हो जाते हैं।
खैर, 20 वर्षीय युवती को पुलिसकर्मी समझा बुझा करके उसे वापस महाराष्ट्र लेकर आ जाते हैं, nagpur न्यू मनीष नगर में अपने परिवार के पास में, माँ, उसके माँ के पास में। और उसके बाद उससे सारी चीज़ें पूछताछ की जाती है। पूछताछ करने के बाद उसका मेडिकल किया जाता है और मेडिकल करने के बाद में इस बात की पुष्टि होती है कि उस लड़की के साथ में शारीरिक संबंध भी बनाए गए थे। अब बेलतरोड़ी पुलिस जो दंपत्ति यहाँ से उनको बहला फुसला कर लेकर गए थे उन पे, और जो लड़के ने वहाँ पे शादी किया था उन पे, इन दोनों पे विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज करके जांच पड़ताल शुरू कर दी है। इसके आगे क्या होता है वो अगले एपिसोड में हम आपको बताएंगे। दोस्तों, बीसीएन को जैसी ये जानकारी प्राप्त होती है तो बीसीएन के वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ में यहाँ की एक टीम बेलतरोड़ी पुलिस स्टेशन जाती है। वहाँ के पीआई वैजयंती मांडवधरे जी से मुलाकात होती है, वो क्या कहते हैं वो भी सुनते हैं।
अ, पोलीस स्टेशन बेलतरोडी येथे एक मिसिंग अ, दाखल करण्यात आली होती. मिसिंग तिच्या आईने दाखल केली की अ, माझी मुलगी एकवीस तारखेपासून अ, नाही आहे, पंचवीस तारखेला ही मिसिंग होती. त्या मिसिंगच्या अनुषंगाने जेव्हा आम्ही अधिक तपास केला तेव्हा मुलीचं जे लोकेशन आहे ते राजस्थान इथलं दाखवत होतं. त्या अनुषंगानं तिथे टीम गेली. अ, येथील अ, जे तिची आई वगैरे आहे त्यांच्या मदतीने आणि अ, मुलीला शोधून काढलं, मुलीला घेऊन आले. अधिक तपास केल्यानंतर तिच्याकडे तिचं बयान वगैरे नोंदवण्यात आलं विक्टीमचं आणि अ, त्याच्यामध्ये असं माहीत पडलं की अ, इथे जे तिच्या शेजारी राहणारे ओळखीतले होते ओमप्रकाश आणि त्यांची पत्नी हे इकडे मेसच्या ठिकाणी काम करायचे आणि काम करताना एका म्हणजे हनुमान जे मंदिराच्या जेवणाच्या दिवशी त्यांची त्या बाईशी ओळख झाली आणि बाईशी ओळख झाल्यानंतर तिने तिला अ, तिच्या आईने एकदा तिला मोबाईलसाठी टोकल्यामुळं त्याचा तिने फायदा घेतला की ह्या मुलीने त्या बाईकडे जाऊन सांगितलं की माझी आई मला रागवते अ, मोबाईलसाठी वगैरे. तर ती म्हणाली तिला की तू आपण चलो राजस्थान दो दिन घुम के आएंगे. त्यासाठी ती मुलगी तयार झाली आणि त्याच्यासोबत गेली. तिथे गेल्यानंतर अ, तिचं तिला मुलं दाखवून तिचं लग्न करण्यात आलं आणि अ, लग्न करून अ, शारीरिक संबंध प्रस्थापित केल्यानंतर अ, तिच्या बयानावरून तिच्या वैद्यकीय तपासा तपासणीवरून अ, तीनशे अ, सहासष्ट आणि शहात्तरचा गुन्हा नोंद करण्यात आलेला आहे. अ, पुढील तपास सुरू आहे. याच्यामध्ये जे जे काही आरोपी असतील अ, संबंधित ठिकाणचे इकलेरा, झारवाडा, राजस्थान अ, मधील हे गावं आहेत, अ, तिथे अधिक तपास अ, करण्याकरता पथक रवाना करण्यात येईल. अ, हिला तर तिथे दोन दिवस जाऊन येऊ असं सांगण्यात आलं होतं आणि हे सगळं केल्यानंतर मग तिला तिथे मुलं वगैरे दाखवून तिचं लग्न करण्यात आलेलं आहे. नाही, अजून आरोपी अटक करण्यात नाही आले. ते अ, त्यांच्याबद्दल फक्त नाव आलेलं आहे, परंतु ते गावं वगैरे जे आहे त्याच्या संबंधी आणखी तपास बाकी आहे.
खास बात तो ये है कि इस सारी घटनाओं के बाद हर एक लड़की को, युवती को कुछ सीखना चाहिए, कुछ समझना चाहिए कि आखिर इस तरीके की घटनाएं उनके साथ फिर कभी ना हो। मिलते हैं इस कहानी की, सॉरी, मिलते हैं इस खबर की अगले पार्ट के साथ अगले एपिसोड में। हमारे साथ आप बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ।